तो आज हम इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का चैप्टर थर्ड स्टार्ट करेंगे, Liberalisation, Privatisation and Globalisation. यहाँ पे मैं सारे नोट्स आपको प्रोवाइड करूँगी डिटेल में और आज ही हम हाफ चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। तो कॉपी पेन साथ में लेके बैठना और जो भी नोट्स यहाँ पे मैं आपको प्रोवाइड करने वाली हूँ उनको नोट करते चलना, तो आपके नोट्स भी साथ साथ में प्रिपेयर होते जाएंगे। और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, उसके बाद ही आपको सारी चीज़ें अच्छी तरह से क्लियर होंगी। तो देखो, हमने फर्स्ट चैप्टर में ये समझा था कि ब्रिटिशर्स आए थे हमारी कंट्री में और उन्होंने हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को, एग्रीकल्चरल सेक्टर को, फॉरेन ट्रेड को, सबको एबॉलिश कर दिया था। Then second chapter में हमने ये समझा कि अब क्या था, जब ब्रिटिशर्स हमारी कंट्री को छोड़ के चले गए थे तो अब गवर्नमेंट का मेन मोटिव था हमारी कंट्री को डेवलप करना, एग्रीकल्चरल सेक्टर को सुधारना, इंडस्ट्रियल सेक्टर को सुधारना। और सेकेंड चैप्टर में हमने ये भी समझा था कि इंडिया ने मिक्स्ड इकोनॉमी को अडॉप्ट किया था, जहाँ पे गवर्नमेंट यानी पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों के कुछ रोल्स रहेंगे। लेकिन एक्चुअली में क्या हो रहा था ना, पब्लिक सेक्टर का ज़्यादा कंट्रोल था, तो इसकी वजह से ग्रोथ हैम्पर हो रही थी, मतलब ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा था। क्योंकि देखो, पब्लिक सेक्टर यानी गवर्नमेंट को हर जगह ध्यान देना रहता है, तो गवर्नमेंट हर जगह ध्यान देगी तो मैनेजमेंट थोड़ा सा तो इनएफिशिएंट होगा, तो इसीलिए ग्रोथ नहीं हो पा रही थी। तो इसीलिए अब हम थर्ड चैप्टर में ये समझेंगे कि गवर्नमेंट फिर से कुछ रिफॉर्म्स लेके आई। गवर्नमेंट ने बोला कि अब हम फिर से कुछ रिफॉर्म्स लाएंगे, स्ट्रक्चर चेंज करेंगे हमारी इंडिया की इकोनॉमी का। तो देखो, अगर हम बात करें कि क्या रीजंस थे, क्या वजह थी जिसकी वजह से गवर्नमेंट को इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाने पड़े, तो सबसे पहला रीज़न है poor performance of public sector. Public sector का जो परफॉर्मेंस था वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब था। कुछ कुछ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज ऐसी थीं जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन बाकी की जो रिमेनिंग पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस थी उनका रोल अच्छा नहीं था, इसलिए ज़रूरत थी इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाने की। सेकेंड रीज़न है deficit in balance of payment. Balance of payment का मतलब क्या होता है, जैसे हम अकाउंट्स में प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हैं जिसमें हम प्रॉफिट और लॉस एंटर करते हैं, वैसे ही गवर्नमेंट एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के लिए बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रिपेयर करती है, जिसमें गवर्नमेंट क्या लिखती है कि एक्सपोर्ट से कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ, इंपोर्ट की वजह से कितना एक्सपेंडिचर हुआ, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट लिखती चलती है। तो अब क्या हो रहा था ना, जो बैलेंस ऑफ पेमेंट था वो डेफिसिट था, मतलब बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या शो कर रहा था कि एक्सपेंडिचर ज़्यादा थे और रेवेन्यू कम था। मतलब ये समझ के चलो कि इंपोर्ट की वजह से हमारा एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रहा था और एक्सपोर्ट उस टाइम पे इतना नहीं था, जिसकी वजह से हमारा रेवेन्यू भी कम जनरेट हो रहा था। जो थर्ड रीज़न है वो है इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स। उस टाइम पे क्या था ना, जो एसेंशियल गुड्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा कम थे, एसेंशियल गुड्स की शॉर्टेज थी, वो गुड्स जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं।
उन गुड्स की शॉर्टेज थी और लोगों की डिमांड बहुत ज़्यादा थी। अब देखो, जब प्रोडक्शन कम होता है और डिमांड ज़्यादा होती है तो डिमांड को भी कम करने के लिए क्या किया जाता है, प्राइजेस बढ़ा दिए जाते हैं। तो उस टाइम पे सेम यही चीज़ की, प्राइजेस बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए सो that लोग डिमांड कम करें। तो इसकी वजह से क्या हुआ, इन्फ्लेशन होने लग गया। जब प्राइस बढ़ती है तो उसे क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन होना, महंगाई होना। तो ये भी एक रीज़न था इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाने का। जो फोर्थ रीज़न है वो है fall in foreign exchange reserves. Foreign exchange का मतलब होता है फॉरेन कंट्रीज़ की currency, that is called foreign exchange reserves. जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई जिस तरह से इंडिया की करेंसी को रिजर्व करके रखती है, वैसे ही हमें फॉरेन कंट्री की करेंसी को भी रिजर्व करके रखना पड़ता है सो that हम इंपोर्ट करें तो उनकी कंट्री की करेंसी में उन्हें पेमेंट कर सकें। तो जो फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व था वो बहुत ही ज़्यादा कम था उस टाइम पे। मतलब ये समझ के चलो कि इतना भी नहीं था कि दो हफ्ते से ज़्यादा इंपोर्ट करा सकें, इतना कम फॉरेन एक्सचेंज था। और दूसरी चीज़, गवर्नमेंट को इंटरेस्ट भी पे करना रहता था, क्योंकि हमें पता है कि गवर्नमेंट ने क्या किया था कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन या ये समझ के चलो कि बाहर की कंट्री के जो लेंडर्स होते हैं उनसे गवर्नमेंट ने लोन लिया था। तो अब गवर्नमेंट को उस लोन पे इंटरेस्ट पे करना था, तो इंटरेस्ट पे करने के लिए भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व नहीं था। जो फिफ्थ रीज़न है वो है ह्यूज बर्डन ऑफ डेट्स। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, इंटरनेशनल बैंक से गवर्नमेंट ने लोन लिए थे, प्लस कुछ कमर्शियल बैंक्स जो हमारी इंडिया की कमर्शियल बैंक्स हैं वहाँ से गवर्नमेंट ने लोन लिए थे, पब्लिक से लोन लिया था। तो that means government पे जो डेट्स का बर्डन था, लोन का बर्डन था, वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया था। जो सिक्स्थ रीज़न है वो है इनएफिशिएंट मैनेजमेंट। मैनेजमेंट जो था इंडिया का या इंडिया की इकोनॉमी का वो इनएफिशिएंट था, ज़्यादा अच्छा नहीं था। सबसे पहला रीज़न तो ये है इसका कि गवर्नमेंट को टैक्स ज़्यादा नहीं मिल रहा था उस टाइम पे, लोग टैक्स नहीं पे करते थे और पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो उस टाइम पे चलती भी थी तो वहाँ से भी गवर्नमेंट ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रही थी। और दूसरी चीज़, हमारे एक्सपोर्ट कम था, इंपोर्ट ज़्यादा था, तो एक्सपोर्ट कम था तो रेवेन्यू भी कम जनरेट हो रहा था, तो इसीलिए जो मैनेजमेंट था वो बहुत ही ज़्यादा इनएफिशिएंट था। तो ये तो हमने बात की कुछ रीजंस की जो कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के लिए थे। अब अगर हम बात करें क्राइसिस की, देखो 1991 में एक इकोनॉमिक क्राइसिस आया था, मतलब पैसों की तंगी आ गई थी, जिसकी वजह से इंडिया की गवर्नमेंट को वर्ल्ड बैंक से और आईएमएफ से यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यहाँ से गवर्नमेंट को लोन लेना पड़ा। तो ये समझ के चलो कि गवर्नमेंट ने सेवन बिलियन डॉलर लोन में लिया था। तो ये एमसीक्यूज़ में आ सकता है, तो कहीं पे नोट कर लेना। सेवन बिलियन डॉलर गवर्नमेंट ने आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से लोन लिया।
लोन देने के लिए वर्ल्ड बैंक ने तीन कंडीशन रखी। मतलब जब गवर्नमेंट को लोन दिया तो वर्ल्ड बैंक ने तीन कंडीशन रखी, शर्तें रखी। सबसे पहली शर्त तो ये रखी कि आप जितनी भी प्राइवेट सेक्टर हैं आपकी कंट्री की, उन पे जितने भी रेस्ट्रिक्शंस हैं वो हटा दो। क्योंकि देखो अब वर्ल्ड बैंक को पता था कि इनकी इकोनॉमी वैसे ही बहुत ज़्यादा एबॉलिश है। क्यों एबॉलिश है, क्यों ग्रो नहीं कर पा रही है, पब्लिक सेक्टर का रोल है इसीलिए। तो इसीलिए वर्ल्ड बैंक चाहती थी कि प्राइवेट सेक्टर का रोल बढ़ाया जाए, सो that इनकी इकोनॉमी ग्रो करेगी और इकोनॉमी ग्रो करेगी तभी ये लोग हमारा हमारा लोन रिपे कर पाएंगे। तो फर्स्ट कंडीशन क्या थी, प्राइवेट सेक्टर पे जितने भी रेस्ट्रिक्शंस हैं उनको हटा दो। जो सेकंड कंडीशन रखी थी वो थी कि गवर्नमेंट का जो रोल है बहुत सारे एरियाज़ में, कुछ कुछ ऐसे नॉन एसेंशियल एरियाज़ भी थे जो कि प्राइवेट सेक्टर ईजिली हैंडल कर सकती थी, वहाँ पे भी गवर्नमेंट अपना रोल रख के बैठी थी। तो वर्ल्ड बैंक ने बोला कि गवर्नमेंट का रोल कम किया जाए बहुत सारे एरियाज़ में। और जो थर्ड कंडीशन थी वो थी जितने भी ट्रेड रेस्ट्रिक्शंस लगाए थे, जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे टैरिफ्स, कोटाज, ये सब गवर्नमेंट ने लगाया था, उसको हटा दिया जाए। That means world bank ने बोला कि आप अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज करो, आप अपनी इकोनॉमी को ओपन कर दो। तो ये कंडीशंस वर्ल्ड बैंक लेके आई थी और क्योंकि अब हमारी गवर्नमेंट को पैसों की ज़रूरत थी तो गवर्नमेंट ने ये कंडीशंस मान ली और इसके बाद गवर्नमेंट एक न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी लेके आई। अब ये न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी का मेन मोटिव क्या था? न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी का मेन मोटिव ये था कि हमारी जो इकोनॉमी है उसको बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव बनाना। हमने सेकेंड चैप्टर में डिस्कस किया था कि क्योंकि फॉरेन कंपनी के गुड्स आना बंद हो गए थे इंडिया में, तो इसीलिए कंपटीशन कम हो गया था और कंपटीशन कम था तो हमारे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स जो थे, जो इंडिया के प्रोड्यूसर्स थे, वो भी फिर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे थे अपनी क्वालिटी में। तो गवर्नमेंट ने बोला कि अब हम कंपटीशन क्या करेंगे, इंक्रीज़ करेंगे। तो मेन मोटिव यही था कि इंडिया की इकोनॉमिक को ज़्यादा कॉम्पिटिटिव बनाना, इसीलिए गवर्नमेंट न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी लेके आई। अब ये जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी गवर्नमेंट लेके आई थी, इसको दो मेजर्स में क्लासिफाई किया गया है। सबसे पहला स्टेबलाइजेशन मेजर्स और दूसरा structural reform measures. Stabilisation measures का मतलब क्या होता है, जो शॉर्ट टर्म मेजर्स होते हैं, जैसे बैलेंस ऑफ पेमेंट को करेक्ट करना, जैसे कि हमने समझा बैलेंस ऑफ पेमेंट में डेफिसिट था तो उसको करेक्ट करना, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स को मेंटेन करके चलना, इन्फ्लेशन कंट्रोल करना, ये सब। और दूसरा जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म मेजर्स है, इसमें क्या होता है कि पूरी इकोनॉमी के स्ट्रक्चर को ही चेंज कर देना, एक नया स्ट्रक्चर बनाना। तो ये वो सारे लॉन्ग टर्म मेजर्स होते हैं जिसमें इकोनॉमी की एफिशिएंसी को बढ़ाना होता है, ठीक है, और इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस को भी इंक्रीज़ करना। अब अगर इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस ज़्यादा होगी तो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स भी क्वालिटी पे ध्यान देंगे। सो I hope आपको ये दोनों चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अब देखो, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी की जो मेन पॉलिसीज़ थी वो थी तीन। सबसे पहला Liberalisation, Privatisation और Globalisation. Liberalisation की अगर हम बात करें तो देखो, Liberalisation का मतलब क्या होता है? Liberalisation का मतलब होता है कि प्राइवेट सेक्टर पे गवर्नमेंट ने जितने भी रेस्ट्रिक्शंस लगाए थे कि भाई अगर आपको नई इंडस्ट्री सेटअप करनी है तो आप लाइसेंस बनवाओ, अगर आप अपनी इंडस्ट्री को एक्सपांड करना चाहते हो या अपने गुड्स की वैरायटी बढ़ाना चाहते हो तो आप लाइसेंस बनवाओ, गवर्नमेंट से परमिशन लो। ये सारे रेस्ट्रिक्शंस जो गवर्नमेंट ने बनाए थे प्राइवेट सेक्टर के लिए, उन सभी रेस्ट्रिक्शंस को रिमूव कर देना। और दूसरी चीज़, इस प्राइवेट सेक्टर को फ्रीडम देना, मतलब उन्हें आज़ादी देना कि वो अपने हिसाब से काम कर सकें, तो इसे कहा जाता है Liberalisation. अब Liberalisation लाना ज़रूरी क्यों था? क्योंकि क्या हो रहा था ना, गवर्नमेंट ने जो इतने सारे रेस्ट्रिक्शंस लगाए थे प्राइवेट सेक्टर पे, तो इन रेस्ट्रिक्शंस की वजह से ग्रोथ नहीं हो पा रही थी, हमारी इकोनॉमी डेवलप नहीं हो पा रही थी। दूसरी चीज़, कंपटीशन भी ज़्यादा नहीं था, तो कंपटीशन ना होने की वजह से क्या हो रहा था, क्वालिटी पे ध्यान नहीं दे पा रहे थे इंडिया के प्रोड्यूसर्स। तो इसीलिए ज़रूरत थी इकोनॉमी को ओपन करने की, लिबरलाइज करने की। सो I hope आपको Liberalisation अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब देखो, Liberalisation के अंडर में गवर्नमेंट कहाँ कहाँ रिफॉर्म्स लेके आई? इंडस्ट्रियल सेक्टर में, फाइनेंशियल सेक्टर में, टैक्स में गवर्नमेंट ने कुछ रिफॉर्म्स लाए, foreign exchange reforms, trade and investment policy में गवर्नमेंट कुछ रिफॉर्म्स लेके आई। तो इनको हम वन बाय वन डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले अगर हम इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स की बात करें कि Liberalisation के अंडर में इंडस्ट्रीज़ या इंडस्ट्रियल सेक्टर में क्या-क्या चेंजेस आए, तो देखो सबसे पहला चेंज जो आया वो था reduction in industrial licensing. Government ने बोला कि जो हम इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग लेके आए थे कि आपको लाइसेंस बनवाना है, अ, अपना बिजनेस ओपन करने के लिए या एक्सपांड करने के लिए, ये सब गवर्नमेंट ने बोला कि अब हम कम कर देंगे, अब आपको लाइसेंस बनवाने की ज़रूरत नहीं है। जो सेकंड रिफॉर्म है वो है decrease in role of public sector. Public sector का रोल कई हद तक कम हो गया। ये समझ के चलो कि पहले जो सत्रह इंडस्ट्रीज़ गवर्नमेंट के हाथों में थी, हमने सेकंड चैप्टर में समझा था शेड्यूल ए में कि सत्रह इंडस्ट्रीज़ गवर्नमेंट के हाथों में होंगी, उनमें से सिर्फ अब तीन इंडस्ट्रीज़ ही ऐसी होंगी जो पब्लिक सेक्टर के पास होगी, बाकी की सारी इंडस्ट्रीज़ प्राइवेट सेक्टर को दे दी जाएंगी। और जो तीन इंडस्ट्री गवर्नमेंट के हाथों में होगी वो कौन सी होगी? Defence equipments, atomic energy and railway transport. तो ये सिर्फ तीन इंडस्ट्री अब पब्लिक सेक्टर के पास होगी, बाकी सारी किसको दे दी जाएगी? प्राइवेट सेक्टर को। जो थर्ड पॉइंट है वो है de reservation under small scale industries. हमने सेकंड चैप्टर में समझा था कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के लिए गुड्स रिजर्व कर दिए थे गवर्नमेंट ने कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ में बस यही यही गुड्स प्रोड्यूस होंगे और ये गुड्स और कोई प्रोड्यूस नहीं करेगा, सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ ही प्रोड्यूस करेगी। तो वो भी गवर्नमेंट ने जो रिजर्वेशन था वो डी रिजर्व कर दिया, मतलब गवर्नमेंट ने वो रिजर्वेशन जो था वो हटा दिया।
मतलब जो गवर्नमेंट ने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के लिए गुड्स रिजर्व कर दिए थे कि ये ये गुड्स ऐसे होंगे जो सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ में ही प्रोड्यूस होंगे, वो रिजर्वेशन गवर्नमेंट ने पूरी तरह से हटा दिया। और दूसरी चीज़ गवर्नमेंट ने बोला कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ में जो भी गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं वो मार्केट के हिसाब से उनकी प्राइस देखी जाएगी। मतलब पहले क्या होता था, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के गुड्स को गवर्नमेंट अपने हिसाब से प्राइसिंग पॉलिसी रखती थी, मतलब गवर्नमेंट अपने हिसाब से प्राइस फिक्स करती थी। लेकिन अब बोला कि मार्केट में क्या डिमांड है, मार्केट में क्या सप्लाई है, उस हिसाब से प्राइस पॉलिसी रखी जाएगी। ठीक है, तो ये I hope आपको समझ आ गया होगा। तो ये हमने बात की इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स की। अब बात करें फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स की, तो देखो फाइनेंशियल सेक्टर का मतलब क्या होता है, जितने भी बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस होते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, स्टॉक मार्केट होता है, ये सब आता है फाइनेंशियल सेक्टर में। तो इसके अंदर गवर्नमेंट क्या-क्या चेंजेस लेके आई, अगर बात करें उसकी, तो सबसे पहला चेंज है change in role of RBI. RBI यानी हमारी central bank, reserve bank of India. तो पहले क्या था ना, आरबीआई ही सारी चीज़ें देखती थी, बैंक्स में कितना इंटरेस्ट बैंक्स पे कर रही हैं, बैंक्स कितना डिपॉजिट रख रही हैं, ये सारी चीज़ें जो थी वो आरबीआई देखती थी। मतलब आरबीआई एक तरीके की रेगुलेटर थी। लेकिन अब आरबीआई रेगुलेटर नहीं बल्कि एक फैसिलिटेटर बन गई। मतलब अब आरबीआई अपने सजेशंस दे सकती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि बैंक्स को हर एक एक चीज़ के लिए आरबीआई के साथ कंसल्ट करना पड़े। ऐसा नहीं है कि अब आपको रोज़ जो भी आपके मैटर्स हैं उसके लिए आप आरबीआई के पास जाओ। बैंक्स अब अपने हिसाब से कुछ इनिशिएटिव्स ले सकती हैं। इसका जो सेकंड पॉइंट है वो है ओरिजिन ऑफ प्राइवेट बैंक्स। पहले क्या था, सिर्फ गवर्नमेंट बैंक्स होती थी, लेकिन अब रिफॉर्म्स आने के बाद प्राइवेट बैंक्स भी इस्टेब्लिश होना स्टार्ट हो गई। प्राइवेट बैंक्स में अब इंडियन और फॉरेन बैंक्स दोनों रहेंगी, मतलब इंडियन और फॉरेन बैंक्स दोनों प्राइवेट बैंक्स के अंदर आने लगी। जो थर्ड पॉइंट है वो है increase in limit of foreign investment. ये समझ के चलो कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट की लिमिट भी गवर्नमेंट ने बढ़ा दी, मतलब 51% तक की कर दी। जितने भी फॉरेन इन्वेस्टर्स थे, जैसे म्यूचुअल फंड्स, पेंशन फंड्स, इन सब का जो इन्वेस्टमेंट था वो अब इंडिया में बढ़ गया था। ये सब अब इंडिया की फाइनेंशियल मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते थे। और जो फोर्थ पॉइंट है वो है ईज इन एक्सपांशन प्रोसेस। अगर प्राइवेट बैंक्स अपनी ब्रांचेस बढ़ाना चाहती हैं, अपनी ब्रांचेस अलग-अलग जगह पे ओपन करना चाहती हैं, तो उसके लिए वो बिल्कुल फ्री हैं, मतलब उन्हें आरबीआई से अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं है। बिना आरबीआई के कंसल्ट के या बिना आरबीआई के अप्रूवल के वो ब्रांचेस सेटअप कर सकती हैं। तो ये हमने बात की फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स की। अब बात करें टैक्स रिफॉर्म्स की कि टैक्सेशन पॉलिसी, गवर्नमेंट की जो टैक्सेशन पॉलिसी थी जिसे कहा जाता है फिस्कल पॉलिसी, आप लोग ने मैक्रो के अंदर पढ़ा होगा।
तो ये जो फिस्कल पॉलिसी थी या टैक्सेशन पॉलिसी थी, इसमें गवर्नमेंट क्या-क्या चेंजेस लेके आई। देखो, सबसे पहले तो ध्यान रखना, टैक्स दो टाइप के होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स मतलब क्या होता है, जो कि इनकम या प्रॉफिट पे लगता है, जैसे इनकम टैक्स और कॉरपोरेट टैक्स कहा जाता है, that is called direct tax. और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है जो गुड्स एंड सर्विसेज पे लगता है, जैसे जीएसटी, यानी कि जब हम गुड्स और सर्विसेज को परचेज करते हैं और उस पर जो हम टैक्स पे करते हैं, that is called indirect tax. तो अब टैक्स में क्या-क्या चेंजेस आए अगर बात करें उसकी, तो सबसे पहला चेंज है रिडक्शन इन टैक्सेस। गवर्नमेंट ने टैक्स रेट्स को कम कर दिया, क्योंकि क्या हो रहा था, जब टैक्स रेट्स ज़्यादा थे तो लोग टैक्स इवेशन करते थे। टैक्स इवेशन मतलब लोग टैक्स पे नहीं करते थे क्योंकि उन्हें टैक्स ज़्यादा लगता था। लेकिन अब गवर्नमेंट ने बोला कि हम टैक्स रेट्स कम कर देंगे सो that लोग ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स पे करें और गवर्नमेंट के लिए ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट हो। इसका जो सेकंड पॉइंट है वो है रिफॉर्म्स इन इनडायरेक्ट टैक्सेस। ये जो इनडायरेक्ट टैक्स होते हैं, गवर्नमेंट इनमें भी कुछ चेंजेस लेके आई। थर्ड पॉइंट है सिंप्लीफिकेशन ऑफ प्रोसेस। जितनी भी प्रोसेस होती है टैक्स पे करने की, इनकम टैक्स फाइल बनवाना और जितनी भी प्रोसेस होती है, जितना भी प्रोसीजर होता है जो टैक्स पेयर्स को करना पड़ता है, उसको गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा सिंपल कर दिया सो that लोगों का टाइम ज़्यादा ना जाए और लोग टैक्स भी ज़्यादा से ज़्यादा पे करें। तो ये हमने बात की टैक्स रिफॉर्म्स की। अब बात करते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म्स की, कि फॉरेन एक्सचेंज यानी कि फॉरेन कंट्री की जो करेंसी होती है उसमें क्या-क्या रिफॉर्म्स आए, चेंजेस आए। तो सबसे पहला है डीवैल्यूएशन ऑफ रुपी। रुपी की जो वैल्यू थी गवर्नमेंट ने उसको कम कर दिया। क्या रीज़न था रुपी की वैल्यू को कम करने का? तो देखो एक एग्जांपल देती हूँ। मान लो कि एक डॉलर में अभी तक सेवेंटी फोर रुपी होते हैं। I am just giving an example. एक डॉलर में सेवेंटी फोर रुपीज़ हैं, ठीक है। तो दैट मीन्स बाहर की कंट्री के लोग अगर हमारी कंट्री से कुछ मंगवा रहे हैं तो उन्हें एक डॉलर के पीछे सेवेंटी फोर रुपये पे करने हैं। लेकिन अब अचानक से गवर्नमेंट ने क्या किया, एक डॉलर में सेवेंटी रुपये कर दिए, सत्तर रुपये कर दिए गवर्नमेंट ने। तो इससे क्या होगा, अब बाहर की कंट्री के लोगों को एक डॉलर के पीछे सत्तर रुपये पे करने हैं, ना कि सेवेंटी फोर रुपये। तो इससे क्या हुआ, देखो अब उन लोग के लिए प्राइस क्या हो गई, कम हो गई। तो हमें पता है जब प्राइस कम होती है तो डिमांड इंक्रीज़ होती है, तो वो लोग अब डिमांड हमारी कंट्री के प्रोडक्ट्स की ज़्यादा करेंगे। तो जब डिमांड ज़्यादा होगी तो फॉरेन एक्सचेंज का फ़्लो भी ज़्यादा होगा, क्योंकि अब फॉरेन एक्सचेंज यानी बाहर की कंट्री की करेंसी हमारे पास ज़्यादा आएगी। तो गवर्नमेंट ने बोला कि अगर फॉरेन एक्सचेंज का इनफ्लो बढ़ाना है तो इससे क्या करो, इसके लिए रुपीस को डीवैल्यूएट कर दो, यानी रुपी की वैल्यू को कम कर दो।
जो सेकंड पॉइंट है वो है market determination of exchange rate. Government ने बोला कि अभी तक हम मतलब रुपी की वैल्यू को अपने हिसाब से फ़िक्स करते थे, लेकिन अब रुपी की वैल्यू को हम अपने हिसाब से फ़िक्स नहीं करेंगे, बल्कि मार्केट फोर्सेस के हिसाब से फ़िक्स करेंगे। मार्केट फोर्सेस मतलब जो डिमांड और सप्लाई होता है, इसके हिसाब से फ़िक्स करेंगे। जैसा कि मैंने आपको अभी एग्जांपल दिया, अगर बाहर की कंट्री के लोग हमारी कंट्री के प्रोडक्ट की डिमांड कम करेंगे तो हम क्या करेंगे, रुपी की वैल्यू को कम कर देंगे, सो that उनके लिए प्राइस कम हो जाए और वो डिमांड ज़्यादा करें। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला कि अब एक्सचेंज रेट को हम डिमांड और सप्लाई के हिसाब से डिटरमाइन करेंगे, फिक्स करेंगे। तो ये हमने बात की फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म्स की। अब बात करते हैं ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट रिफॉर्म्स की। तो इसमें ये बोला है कि देखो 1991 से पहले गवर्नमेंट ने बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे ट्रेड पे और इम्पोर्ट एक्सपोर्ट पे। क्यों लगाए थे? सो that बाहर का कंपटीशन हमारे इंडिया में ना आ सके। अब कंपटीशन से प्रोटेक्ट करना इंडियन प्रोड्यूसर्स को इसलिए ज़रूरी था क्योंकि हमारे पास ज़्यादा टेक्नोलॉजी नहीं थी जो कि हम बाहर की कंट्रीज़ के साथ कॉम्पीट कर सकें। अब हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं थी तो हम अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे थे और बाहर की कंट्री की जो क्वालिटी थी, मतलब बाहर की कंट्री के प्रोडक्ट की जो क्वालिटी थी वो ज़्यादा थी, तो लोग वहाँ की डिमांड ज़्यादा कर रहे थे, हमारी कंट्री के प्रोडक्ट की डिमांड कम कर रहे थे। तो ये इस चीज़ से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए। लेकिन अब क्या हुआ ना, इन रेस्ट्रिक्शंस की वजह से कुछ और नुकसान निकलने लगे। सबसे पहला नुकसान तो ये निकला कि क्वालिटी पे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स ध्यान नहीं दे रहे थे क्योंकि कंपटीशन नहीं था, तो क्वालिटी वो लोग बिल्कुल भी अपनी इम्प्रूव नहीं कर रहे थे और ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा स्लो हो रही थी इंडस्ट्रीज़ की। तो इसीलिए अब गवर्नमेंट ने बोला कि हम ट्रेड और इन्वेस्टमेंट पॉलिसी में भी कुछ चेंजेस लेके आएंगे। सबसे पहला जो चेंज लेके आए वो था removal of quantitative restrictions on imports and exports. Imports और एक्सपोर्ट्स पे गवर्नमेंट का जो भी रेस्ट्रिक्शन था, गवर्नमेंट ने जो भी रुकावटें लगा रखी थी, टैरिफ्स, कोटास, ये सब गवर्नमेंट ने बोला कि अब हम पूरी तरह से रिमूव कर देंगे सो that import भी हो सके और एक्सपोर्ट भी हो सके। सेकंड बोला है removal of export and import duties. Government ने एक्सपोर्ट और इंपोर्ट ड्यूटीज़ को भी कम कर दिया सो that हमारी कंट्री के गुड्स भी बाहर जा सकें और बाहर की कंट्री के गुड्स भी हमारी कंट्री में आ सकें। और जो थर्ड पॉइंट है वो है relaxation in import licensing system. जो इंपोर्ट लाइसेंसिंग सिस्टम था कि भाई अगर आपको कुछ भी इंपोर्ट करना है, मतलब बाहर की कंट्री से कुछ भी मंगवाना है तो आपको गवर्नमेंट से लाइसेंस बनवाना पड़ेगा, उसको भी गवर्नमेंट ने क्या किया, कम कर दिया।
अब आपको हर चीज़ के लिए लाइसेंस बनवाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आप कुछ भी हज़ार्डियस गुड्स मंगवाते हो लाइक अल्कोहल, सिगरेट्स, अगर ऐसी कुछ चीज़ें आप मंगवा रहे हो बाहर की कंट्रीज से तो उसके लिए आपको गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ेगी, अदरवाइज़ आपको इम्पोर्ट लाइसेंसिंग की ज़रूरत नहीं है। सो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो कोई एक इंसान भी देख रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताओ कि वीडियो कैसा लगा। जब तक आप मुझे बताओगे ही नहीं कि वीडियो कैसा है, मेरा पढ़ाने का तरीका सही है या नहीं है, तब तक मैं कैसे इम्प्रूवमेंट करूँगी या मुझे क्या-क्या चेंजेस लाने चाहिए मुझे कैसे पता चलेगा। तो प्लीज़ ये चीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना।